दोस्तों, अगर आप भी लखनऊ की जीत और KLrahul की बेहतरीन कप्तानी से खुश हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, लखनऊ की जीत के बाद आया मेंटर गौतम गंभीर का होश उड़ा देने वाला बयान, तो वहीं रिकी Ponting ने पलटवार कर दिया मुंहतोड़ जवाब। जी हां दोस्तों, Delhi के खिलाफ लखनऊ की टीम ने ऐतिहासिक जीत दर्ज की है और इस जीत के साथ लखनऊ के मेंटोर गौतम गंभीर ने Delhi का मजाक उड़ाया और मजाक उड़ाते हुए कुछ ऐसी बातें अपने बयान में कह डाली जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो वहीं Delhi के कोच रिकी Ponting ने पलटवार कर ऐसा मुंहतोड़ जवाब जारी किया जिसको सुनकर हर कोई हैरान रह गया। तो आखिरकार गौतम गंभीर और रिकी Ponting के बीच कौन सी जुबानी जंग देखने को मिली, यह तो आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है लखनऊ की टीम किस कारण इस मुकाबले को जीत पाई है? मार्क वुड की गेंदबाजी, बल्लेबाजों की बल्लेबाजी या फिर राहुल की कप्तानी? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों, लखनऊ सुपर जायंट्स ने धमाकेदार अंदाज में आईपीएल के सोलहवें सीजन में अपने सफर की शुरुआत की है। उसने अपने होम ग्राउंड पर Delhi कैपिटल्स को पचास रन से हरा दिया। लखनऊ की Delhi के खिलाफ आईपीएल में यह लगातार तीसरी जीत है। अब तक उसे हार का सामना नहीं करना पड़ा है। लखनऊ ने पिछले सीजन में Delhi को लगातार दो मैचों में हराया था। एक सौ चौरानवे रनों का लक्ष्य का पीछा करने उतरी Delhi कैपिटल्स की टीम नौ ओवर में एक सौ तिरालीस रन ही बना सकी। उसके लिए कप्तान डेविड वार्नर ने अंत तक संघर्ष किया। उन्होंने अड़तालीस गेंद पर छप्पन रन बनाए। इस दौरान सात चौके लगाए। वार्नर को दूसरे छोर से किसी का साथ लंबे समय तक नहीं मिला। रिले रूस ने बीस गेंद पर तीस रन, अक्षर पटेल ने ग्यारह गेंद पर सोलह रन, पृथ्वी शॉ ने नौ गेंद पर बारह रन बनाए। इन चारों के अलावा कोई भी बल्लेबाज दहाई का आंकड़ा पार नहीं कर पाया। लखनऊ की तरफ से मार्क वुड ने सर्वाधिक पांच विकेट हासिल किए और काइल मेयर्स ने सर्वाधिक तिहत्तर रन की पारी खेली। तो वहीं लखनऊ की जीत के बाद गौतम गंभीर ने Delhi का मजाक उड़ाया है, जिसमें गौतम गंभीर ने बयान देते हुए कहा कि इस मुकाबले में लखनऊ की टीम ने दिखा दिया है कि उनसे बेहतर टीम कोई भी नहीं है। लखनऊ की टीम की तरफ से बल्लेबाजों का काफी ज्यादा खराब शुरुआत देखने को मिली, जहां पावर प्ले में मात्र तीस रन आए थे, लेकिन इसके बाद चौदह ओवर के अंदर एक सौ तिरसठ रन बटोरना किसी भी टीम के लिए मुमकिन नहीं है। लेकिन यहाँ पर लखनऊ के बल्लेबाजों ने दिखा दिया कि किस तरीके से बीस ओवर के खेल में आप कभी भी अपना पलड़ा भारी कर सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए यह भी कहा कि Delhi के गेंदबाजों के खिलाफ लखनऊ के बल्लेबाजों ने तूफानी प्रदर्शन किया। साथ में लखनऊ के गेंदबाजों ने Delhi के बल्लेबाजों को बाद में परेशान किया और मुकाबले में जीत हासिल की, जो इस बात का सबूत है कि लखनऊ की टीम को अब रोक पाना बेहद मुश्किल है। तो वहीं गौतम गंभीर के इस बयान का पलटवार करते हुए रिकी Ponting ने मुंहतोड़ जवाब दिया, जहां उन्होंने बयान देते हुए कहा कि अभी सिर्फ आईपीएल का पहला मुकाबला Delhi की टीम ने खेला है और लखनऊ की टीम ज्यादा खुश ना हो, क्योंकि लखनऊ की टीम अपने घरेलू मैदान पर जीती है। अभी लखनऊ का अगला मुकाबला Delhi के खिलाफ Delhi के घरेलू मैदान पर होगा। ऐसे में लखनऊ की टीम को वहां पर हराकर उसकी असली औकात दिखा दी जाएगी। इसके अलावा उन्होंने आगे बयान देते हुए कहा कि हमारी टीम आईपीएल की शुरुआत बेहतरीन तरीके से की है और अब इसी अंदाज में बेहतर प्रदर्शन देखने को मिलेगा। मुझे लगता है कि अब Delhi की टीम को वापसी करने के साथ जीतने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मुकाबले में लखनऊ की जीत की असली वजह क्या रही? अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।